असलाम लेकुम स्टोएंट्स फिजिक्स के चैप्टर 6 का टापिक आज हम डिसकस करेंगे यह दैड इस पावर स्टुएंट्स वट इस पावर पार को डिफैन करते हैं एक्शल में होती क्या है पावर इस जिफाइन इस दर रेट जब भी फिजिक्स की लेग्विज में रेट और वो किसीभी चीज़ के लिए हाथ से हो दिस्टेन्स के लिए हाथ से हो humility हमारा यह होता है कि उस चीज़ को टांगे साफ देखना तांग Noah's छिल्पने को देखना डड़क ने करना में एक भी आम डिसंटंस को टूर्isk tyre किसा सबसार तक तो जब तो तक तो किस्पलेशमेट को ताइम के थी तो तो आी तो तब क्या होगा पावर अच्छा अब हम रेट का वर्ड जन्ग भी कहीं में वीरूस करते हैं तो हमारा मतलब यह होता है कि उस चीज़ को होने के लिए जो टैम दरकार होता है उसके लिए हम कहते है रेट अब यहां हमारा रेट अपड़िवर से क्या मुराद है अब एक का जानी होने के लिए को दो होगा जलनी यह ज्यादा टाइम में कोई कह आख ज़री हो जैओ संक्रेट है क्या पर-क यह आपकी चैने क्यांते होगी वह बात हो पAnother तो बहुति चुऊलने क्रेंगे कि ऐस क्योलती है अब आपको चनौत जो लेजते 123ム यह कि कोई टास्कू कोई वर्गन पर्फार्म करने के लिए जो टैम्टेक किया जाता है कितने टाइम में को वर्गन किया गता यह किसी भी अब जैक्ट के किसी वाड़ी की पावर गेलाती है पिर स्टुरेंट्स डेफिनिशन नमबर टू से इसको समझते हैं इसको यूभी डिफाइट किया जा सकता है है पावलेक डिफाइड डेट्ट इस इनेर्जी इस पिम ऐसेज़्ेटर के स्टाट से पढ़ते हों कि किसी वी अब्जेक्न के अंदर जो इनर्जी आती है इनलिफ फोघ्स लेंटरी अबैलिटी याती यह जीनलिफ यह वही बाड़ी कितना वरग्डन कर सकता है जितने हुआ अधिकर जीदेरी मांटास इनरजी कर्णीब करता है एक्जैक्टली उत्रा ही मांट का वर्यक्ट रैंड करता है ट्ले यह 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 भी कह सकता हूं कि यह वोट टाइम है जिन ऐसको दर्कार है कितने थाघी कितने बत्री वाक्त में करता अब जो तो एक और कितने अजी एक कितने थाजूं करेगा जो उसकी पार एक फज़न को सबक्र गलिख फजी य। इसको अवर अब वाइट करते हो तो शबयास के कि कोई बाडि कितने टाइमने कितना करता है यह उसकी Do stupid कि ओर मेंस के वो उस व्हागुक्रण करने के लिए कि इनर्जी कंजिम करता है और विए कितना टाइम लेता है यह वे सिंट फॉरक थेटमिंठ कोव हैs कि देते हैं अब कि यथा कि मजीद समझा जा सके तो पार अगर मैं इस फर्मूला के तैस्ट देखूंगी तो इस डिफाइन इस रेट आफ दोइंग वर्क या वर्क डन वर्क डन डिवाइड़ वाइड तैंड ठेकर किसी भी काम को करने के लिए किसी भी काम को करने के लिए हमारे पास वर्क डन करने के लिए जो टेकल रेकिृःर moisture पर यह इसकी पॉला फैब सेंसेंट पर मैं यह सकता हूँ कि पावर गेंड होती है कि चुकि हो वादी में इनर्जी पोजेस कर वाते हैं तो इसमें बैलेट ही आता हूं कितने इनर्जी करता है तो फिर मैं यह भी कर सकता हूं कि जो बाड़ी इनर्जी करेगी इनर्जी करेगी कितने टायम में डियाड़ी बाड़ी करती है जो उसकी पावर कहला थीक हो गया और यह साफसे कितना टायम में कोई बाड़ी वर्क दन करता है इसकी पावर एलाती है आई यह सुदेंट अब दिखते हैं कि पावर किस केस में ज्यादा होगी किस केस में काम होगी एक्जाम्पल नमर्बर बन एक्जाम्पल नमर्बर बन क्या है कि लेट सपोस्स एक प्रेसिंग इवेंट है उसमें टू पर्सन है सुदेंट एक पर्सन एक वेसिंग डिस्टेंस कवर करता है जो के हंड़ेट किलोमीटर का डिस्टेंस है वह उसको एक गड़े में कंप्लीट करता है इसको जाला रेटन शेप दे देते हैं ताके आपको समझने में असाधी हों पर्सन नहीं तो है वह सुदेंस वन हांड़ किलोमीटर का फासला सपोस कंप्लीट करता है ताम टेकन लेता है वन आर्र पर्सन भी स्टेंस सेम दिस्टेंस सेम दिस्टेंस किया है कि तर्टी फाइफ मिनट में अजिप करता है अब तास्क आलओ सेम इंसे बिस्टेंस हैं हंडें किलोमीटर हंडेंड किलोमीटर स्वाइब पावर किसकी जएधा है पर्सन भी ने जेम फासला कम बक्त में कंप्लीट किया मतलब उसमें सेम फासला के ज्याधा इसकी पावर क्या है ज्यादा है और इसकी पावर क्या है काम है किसकी निजबर परस्थन देग निजबर इसकी कई जा सकते हैं जैसा के आपने कोई टास्क दिया कोई भी टास्क दिया अगें टू परसं आपने यह लिए परसं ए परसं बी स्टुडेंट्स टास्क सेम है तास्क जो है परसं ए परसं ए परसं बी टास्क हमने नहीं वह लिए हमने देखा कि आपकी बाप परसं ए जो है वो जो ए और बी को असाइंग किया गया है उस सेम टास्क कम वक्त में कंप्लीट करता है यादि वह कम टाम लेता है जब आप यह बोलते हो कि वह बाड़ी कम टाम लेता है तो उसका मतलब यह ज्यादा इनर्जी कंज्यूम करता है अपनी ज्यादा पावर लगाता है उसकी इस बात से हमारे कंप्लीट किया है ज्यादा नियुक्त कर समय सब्सक्राइड तो इस पाणने है AM does she ज्यादा टाइम लिया सेम टास्क करने के लिए इसका मतर्ब क्या है कि इसे कम इनर्जी कंजूम की कम वर्दन किया सेम टास्कों कॉप्लेट करने के लिए इसको ज्यादा टाइम लगा और इसकी पावर काम थी यह है resemblance two cases के बीज़ी तो आपने यह देखा होगा कि हम power को कैसे define करते है कि यह वो time taken होता है यह वो वक्त होता है यह वो दौरानिया होता है जिसमें हम देखते हैं कि कोई body अपनी कितनी energy consume करता है या फिर कोई body कितना burden करता है maximum burden, less time taken, maximum power clear, same burden, large time taken, less power that's it, कि आप ज्यादा time लेते हो एक task को perform कर निकली means कम energy लगा रहे हो कम power लगा रहे हो कम work done कर रहे हो और यह सेम task को आप बहुत कम time में पर फार्फार्म कर रहे हो means ज्यादा energy consume कर रहे हो और ज्यादा बार्दिन कर रहे हो power ज्यादा है तो यह दो था वाट से और इसका symbol इसके माल होता है capital W आई इसको define करते है what is what वाट इस वाट तो स्टोएंज पावर को हमने देखा के यह बराबर है work done जो किसी बाड़े पिखिया जाता है और इस work done के लिए जो time लेता है time ठीक ठीक करता है वह हमारे पास पावर के लगते है अब वाट डंट जो रहे है वो क्या है ability of a body to do work यह वो एक energy है ठीक है work done करने के लिए बाड़ी में energy हो नीचे लिए तो आप उसको किस में measure करते हूं जोन में जोन में इसी इसाफ़ से जो time लेता है इसका ऐसी लिमान का है सपिट clear सपिट स्वस्वंस हम यह कह सकते हैं कि पावर क्या है जो किसी बाड़ी पे अगर वाट जोल का बर्दन लगा दिया जाए वाट जोल की इनर्जी उस बाड़ी में कर नेकले वो time लेले कितना एक सेकंड का एक सेकंड का वो क्या किलाईगी उसकी power clear वो किसी के बराबर होगी 1 watt के क्थैश्ज के power को आप जो ऐसे हीने करते हो डैड़िस वाट कहां क्या कैसकते ऑन वाट किसे बराबर है अब यह पूरा का पूरा बराबर है वाट केस्टिट डब्ली एंट है रिश्क का अवले के लिए उसमें वन जोल के रहाँ ताके वह वन जोल का व्रटिंड न कर सके और तो अगर आप से पूछे कि वाड इस बन वाट बहुत सिंपल है वाट इस वन वाट वन वाट इस डिफाइन इस किसी बाड़ी पर बन जाउल का वर्ग दन किया जाए और बन जाउल का वर्ग दन करने के लिए वह एक सेकंड का टाम ले आप इस एक्वल टो वन वाट दा होल यूट विल बिकम वन वाट वाट वह एक आड़्री एंप्लाइंस के लिए एक जिसे कहलो कि आड़्री उनट है लेकिन जब हम एक ड्रस्टील एक कमर्शल एंप्लाइंस पर जाते हैं जिनकी पावर हो ज्यादा होती है जो के हंटेड य आपनी अथिकल ईनर्जी को तो यू करते पावर डिंवर करने के लिए एंपलाइंस ऐस पर दिलीवर करने के लिए जो के कौन कौन सी है, the first one is, the first one is one kilowatt, one kilowatt, चुंके one kilo जो है, one k जो है students, ये prefix है, जो के fix किया जाता है, prefix are what, that are placed are fixed before SI unit, clear, अब वार तो है SI unit है, अब वन के किसके बराबर है students, one k बराबर होता है, ten to power three के, अब ten to power three बजाते हैं, खुद किसके बराबर है, one thousand के, तो यह निए सारे चीज़े, अब इसको मैंने लेख दिया scientific notation में, जब आप किसी last zero's number को power of ten में लेखते हो, तो वो scientific notation लेलाता है, अब scientific notation का मसला, हम मजीद असान करते हैं अपने लिए prefix से, एक word ये letter fix करते हैं, SI unit से पहले, इस SI unit से पहले, एक word ये letter जो है वो fix करते हैं, एक ten to power की number को, एक letter से abbreviate करते हैं, तो ये जो आपके पास ten is to power three है, ये बराबर होता है, one k के, prefix में one k is equal to ten is to power three, so I can write, one kilowatt equal to k watt, k watt, k is equal to ten is to power three, and ten is to power three is equal to thousand, similarly, एक other mega unit use करते हैं, जिसका, जिसमें energy जो है, वो thousands, thousands, hundred thousand, में deliver की जाती है, that is one megawatt, one megawatt, since one mega इसके बराबर होता है, one mega is equal to capital M ten is to power six, अब ऐसे powers, इतने last mega power हमें industrial commercial पर पर बड़े-बड़े एंप्लाइस को deliver करने पड़े हैं, तो वहाहां पर watt नी इस्तिमाल होता, students, वहाहां k watt, megawatt जैसे का इस्तिमाल किया जाता है, so megawatt जैसे, one megawatt is equal to ten is to power six watt, and ten is to power six column, प्लेस का सकते एक लेटर से, एक वट से, एक वट से, that is capital M, a word or letter that is placed before S-I unit, इसनाव प्रीफिक्स, इसका संथिक्नोटेश, संथिक्नोटेश, इसका संथिक्नोटेश, एक वट लेटर यूज़ करते हैं, ऐसे unit से, जो के prefix के लाता है, ठीक है students, तो यह थे इसके mega units, और यह है इसका अपना, unit watt, clear students, अब आपके और आपके text book में unit use होता है, one pass power, जो के 746 watt, के बराबर होता है, आए students, उसकी physics जानते, करें के उसके पीछे क्या reason थी, students, one pass power को, आपके text book में लिखे जाता है, यह बराबर होती है, 746 watt, अब हार्स के आप बोड़ा, अब यहाँ आप सोचने होंगे, one pass power का क्या sense बनता, 746 watt थी, students, इप पुराणे वक्तों की बाद थी, जब एक steam engine था, एक steam engine, तो steam engine की जब पावर थी, वो थी 746 watt, वो एक second के अंदर, 746 watt का मतलब क्या है, 746 watt का मतलब यह है, कि वो 746 watt की energy कंजूम करता था, इतने second में, एक second, अब ऐसा किया गया, कि इसी steam engine को, पुराणे वक्तों में, एक गोड़े से replace कर दिया गया, steam engine को हटा दिया गया, उसको हटा के, एक horse, एक गोड़ा रख दिया गया, clear, और उस steam engine की जो functioning, थी, same, उस गोड़े के साथ भी यही functioning रखी गी, सारी settlement, सारी गोड़े के साथ रख देगी, वहाँ क्या note किया गया, कि जो एक steam engine की पावर होती है, एक second में, यानि वो एक second में, जो 746 जाओल की इनर्जी कर्जूम करता है, same, एक गोड़े की ताकत, एक steam engine के बरापर उबजार की गयी, यानि देखा गया, कि एक horse की जो पावर थी, वो एक second में, same, 746 जाओल की थी, यानि वो भी, एक second में, 746 जाओल की इनर्जी कर्जूम कर, इसी लिए, उस steam engine की पावर को, एक horse पावर के साथ, रिप्लेस कर दिया गया, और ये, तया हो गया, कि एक horse जो है, वो भी एक second में, 746 वाट की इनर्जी, दिलिवर करता है, तो दोनों same thing, इसलिए कह देगा, 1 HP is equal to, 746 वाट, आप students, इसी पावर को, डिफाइंड करने के लिए, इन गिनर्ज के जुम्रे में, कुछ आपके, डिलिल आफ की कुछ बातें उठा लेते हैं, आप एक light bulb देखते हो, एक light bulb, जो के जलना होता है, students, उसके उपाल, कुछ बाल होते हैं, जिनके उपार लिखा होता है, 100 watt, कुछ होते हैं, जिनके उपार लिखा होता है, 50 watt, ओके, students, यह तो है, electrical impliances, अब इस electrical impliances में, 100 watt और 50 watt का क्या मतलब, the answer is so simple, 100 watt का मतलब क्या है, कि यह bulk heavy क्यों है, bulk A जो है, वो bulk B से है, वो heavy क्यों है, क्योंके students, यह एक सेकेंड में, 100 jol की electrical energy consume करता है, एक सेकेंड में, 100 jol की electrical energy consume करता है, सेमिरले, अगर आप 50 watt के लिए, इसको replace करो, तो 50 watt के प्लेश में, यह 50 jol की electrical energy consume करता है, तो यह एक सेकेंड में, ज्यादा energy consume करता, मीन्स, ज्यादा power लगाता है, यही बल्ब, एक सेकेंड में, 50 jol की energy consume करता है, मीन्स, कम power लगाता है, इसे बने मले unit drops ज्यादा होते हैं, क्योंकि ज्यादा power लगाता है, और इसे बने मले unit drops कम होते हैं, क्योंकि कम power लगाता है, तो 100 watt, 10 watt, 20 watt, 20W सभास 갔 अट है कि वो इतनाई जूल की एनरजी कयों करते हूं एक सेकिंट इसलिए इसलिए उते होट इनक्रीज चले जाता है जितनी खूल से पावार का इनरजी डिलीवर पर पर इनर्जी डिलिवर अगर तो कम पावर होगी ओके स्टुट्स नांसर तो सिंपल कम टाइम में ज्यादा एनर्जी लगाना मिन्स ज्यादा पावर लगाना का मतलब है और कम टाइम में कॉके कम टाइम में कम एनर्जी लगाना या आपकी कम पावर को हो सकती कम टैम में श्म टास्क प्रफारम करना थे मिनर्जी लगाना ठीक है और उसे वह रिधन कर लेना यह आपकी ज्यादा पावर है और ज्यादा टायम लेकर कम अठीड्र उतिलाइज करना कम एनर्जी कशन करना या कि पिसी भी बाड़ी की कम पावर को बताती है लेटा स्टूरिंट्स पावर कर टाप दें, हॉप सोब कि आपको अच्छी समझ आ गया होगा, इनकेस अगर आपको समझनी आया, कमिल बाक्स में मुझे बताइएगा, इनकेस है फिरी पेरिक, इसके बाद हम चैप्टर 7 स्टार्ट करेंगे, इंज्जाए करते हैं फिजिक्स के साथ, थैंक यू